Hello students, today's lecture I will solving second activity based on golden rules of debit and credit traditional approach. So let's start our lecture. Last lecture लाम अपन second chapter start केला होता meaning and fundamental of double entry bookkeeping. या chapter मधे अपन last lecture लाम golden rules of debit and credit traditional approach है. यह rules अपन बगितली होता हैं. तया rules बर अपन last lecture लाँ first activity बगितली होती है. अपन तयाच rules बर depend अपन या लिक्चला second activity बगना रहोता. Activity second, fill the following table. अपनला खली table दिलेला है तो अपनला काय कराईजा है? Fill up कराईजा है. या activity second मधे अपनला transaction सा analysis कराईजा है. ते पन debit and credit चे golden rules अपलाई करून. ते पन traditional approach ने. मा analysis of transaction by applying rules of debit and credit traditional approach. इते खाली table अपनला दिलेला है. Serial number, transaction, two aspects or effect. अपनला transaction छे कोंते दोन इफेक्ट्स असना रहे? Accounts involved. ते ट्रांजक्शन मधे कोंते दोन आकाउंट असना रहे? Classification of account. ते personal account आहे, real account आहे, nominal account आहे, ते classify कराईजा है. आनि ते आनुसर कोंता रूलती ते applicable आहे, ते आपलेले इता find out कराईजा है. आनि कोंता account debit आनि कोंता account credit आहे, इता आपलेला काय कराईजा है? Fill up कराईजा है. अशा प्रकारे आपलेले इता table दे लेला है, आनि तो table आपलेला या second activity मधे काय कराईजा है? Fill up कराईजा है. तर आपन table fill up करूया. Serial number first, transaction आपलेला first दे लेला है. Commence business with cash rupees 90,000. avec double month round आपन गोंतो आपन इता व्यावसाया ची सुरोवात करते है, मघे रोख आपलेला व्यावसाया मधे इना, महें इता first effect आपला काया आसना रहे? Cash comes in. वन्नु कैश आकांड लापन काय करना रीते डेबिट, कारण आपले व्यावसाय त्रोक एता है आनि सेकेंड अस्पेक्ट रीते काय आसना रहे, कि जो बिजनेस ची शुरवात केले लिया है जो कि तेला पन प्रोप्रााईटर मनतों, त्या प्रोप्रााईटर ने 90,000 रुपाई ए तेच बांड वल, मंज़ेस अर्तात गुन्तवनों केली मंज़ेस काय की टेनी बांड वल गुन्तवनले लिया है मंझे हे जे बांडवल आहे ते आपटला कुनी गीवर के लेला है प्रोप्राइटर नी दिलेला है मनुँ सेकेंड अस्पेक्ट आपला काया आसना रहे प्रोप्राइटर मंझे च्पापिटल प्रोप्राइटर जा आपन इते रेकॉर्ड करता ना क्यापिटल गेतों capital is a giver capital is a giver मंझे हे दोन अस्पेट्स आपन या first transaction वरूं find out के ले ले आए आता first account इते कोंतास ना रहे वेवसायत cash एना रहे मंझे cash account is the first account आनि second account हे मंझे proprietor capital न स्वरी proprietor नी काई के ले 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 आए हे पैसे गुंतो ले ले आए मंझे second account आपना कोंतास ना रहे capital account classification of accounts मदे cash account मंझे आपना कड़े cash एती है मंझे से real account आ है आपना आनि capital account हे काया है personal account मंगी ते real account सा कोंता रूल अप्लिकेबल हो तो cash comes in cash एती है मंझे आपना ते debit असना रहा है आनि proprietor giver आ है मंझे तो credit असना रहा है मंझे ते real account सा debit rule आपना ही ते applicable हो ना रहा है debit what comes in debit what comes in आनि personal account सा credit the giver credit the giver ते आमोई account to be debit आपन कोंजे आकाउंट ला debit करना रहा है व्यावसा या त्रोक एना रहा है मंझे cash account is a debit आनि proprietor आगिवर आ है मंझे capital account is a credit मंझे आशा प्रकारे आपन फर्स्ट ट्रांजेक्शन चाहिता analysis के लेला है तान अंतर second transaction deposited cash into देना bank rupees 9,000 आपन 9,000 रुपई ही cash bank के मदे deposit के लेला है आताप जरी है bank account जरी business चासल तरी आपन ते bank के मदे deposit करतो है मंझे आपला करचे है cash जाना रहे आन ते कुठे deposit होना रहे देना bank मदे मंझे देना bank मदे ते पैसे आपन deposit करते पन आपला करचे cash जाना रहे कारण आपन ते bank के मदे deposit करते आपला करचे cash जाना रहे आपन कुठे deposit करते देना bank मदे मनुन इता आपन देना बैंक ला काय करना डेबिट मनुन देना फर्स्ट अस्पेक्ट आपनला काया आसना रहे देना बैंक इस रिसीवर कारंते देना बैंक मदे आपन ती कैश डिपोजिट करते हैं देना बैंक is a receiver. आनि second aspect आपन बैंक के cash deposit करते हैं मज़े अपला करचे cash जाना है, मौनू cash goes out. आता देना बैंक, sorry, इते first account आपला कौनता असना रहे? देना बैंक. देना बैंक अकांट आनि second account आपला कौनता असना रहे? cash account. आता classification of account मदे. देना बैंक है काया है? artificial personal account आए. कारण हैच आपन legally काय के ले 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 आसते? legally बैंके चीती स्तापना जाले ले ले आसते, ते आम होते artificial personal account आए. मनून, देना बैंक is a personal account. आनि cash account is a real account. मज़े ते कौनता रूल अपला अपलीकेबल होतो? debit दी receiver. debit दी receiver. आनि real account चांट क्रेडिट वर्ट गोज आउट. क्रेडिट वर्ट गोज आउट. आरान आपलीकाच ची क्याश जाती. ते आमोडे इता डेना बैंक ही ज़े receiver आहे मनून आपन देना बैंक लाईते debit कलनार. आनिया अपलीकाच ची क्याश जाती है मनून क्याश आकांट ला अपन क्रेडिट कलनार. जाशा प्राकारे आपनी ते सेकेंड ट्रांजेक्शन से अनलेसे के लेला ही. त्यान अंतर थर्ड ट्रांजेक्शन बगुयाथ. विड्रो क्याश फ्रॉम पर्सनल यूज रूपीज 1,500. आपन पर्सनल यूज साथी क्याश विड्रो करता है 15 रूपे. आपन व्यॉउसाय मधून जिम्वा स्वताचाः वईयक्तिक कामा साथी किमा स्वताचा पर्सनल यूज साथी जिम्वा क्याश विड्रो करता हैं? ते नुई आपन आपन उच्छल मंजे ड्रोऊइंग से मनता स्थो. त्या मुझे आपन व्याउसाय मदून पंद्राश रूपय पर्सनल यूज साठी काय गेता है? उचसल गेता है मंजे ते आपला काय आ है? ड्रोइंग है मगी ते आपला first aspect काया असना रहे कि आपन आपला personal use sati business मदुन 15 रुपे विड्रॉप करते कि जला आपन उचसल मंझे drawings मंतो मंझे आपन इते पईसे स्वाता चा personal use sati काडतो है मनुँ first aspect आपला इते काया असना रहे कि drawing by proprietor drawings by proprietor आपन personal use sati ते काय करता है business मदुन cash withdraw करता है मुँ first aspect आपला आसना रहे drawings by proprietor जा प्रमाने आपन first transaction मदे बगित लगी proprietor मझे आपन जा प्रमाने capital account ला credit के लेला है करन business ची शुरुवात करता ना हाजो proprietor आहे तो as a capital मनुन invest करता सतो तामोडे इते आपन capital है जर credit आसे तर drawing है आपला काया आसना रहे debit आसना रहे तामोड drawings अलवेज है debit side आहे और capital अलवेज ही काया है credit side आहे मनुन first aspect आपला काया आसना रहे drawings by proprietor आणी second aspect आपला काया आसना रहे कि आपन व्यावसाया मदून पईसे काड़तो है परसनल यूद साथी मन्जे व्यावसाया अतले पाईसे गेले मन्जे second aspect आपला काया आसना रहे cash goes out cash goes out मन फर्स्ट आकाउंट आपला इते काया आसना रहे drawings आकाउंट drawings आकाउंट आनी second account आपला काया आसना रहे cash आकाउंट drawings account आपन personal यूद 30% से काड़ लो लाए मैंजे drawings account एका आशना रहा है आपलो personal account personal account आणि cash account आपलो real account आशना रहा है मैं इते कोंता rule अपलाइड होतो personal account चा debit rule मैंजे debit the receiver debit the receiver आणि real account चा credit what goes out credit what goes out त्या मुझे आप्रामाने first transaction आपन बगित लो था कि व्या उसाई सुरू कान्या साथी 90,000 रुपय अची प्रोप्राइटर मैंजे सक हैनी काई के लेला सता प्रोप्राइटर ने as the capital मनुन invest के लेला सता मनुन capital account है आपलो always काया सता प्रेडिट असता तर drawings account आपलो काया सना रहे debit असना रहे त्या मुझे drawings account आपलो काया है debit आए drawings account is a debit आणि आपला व्या उसाया मधून cash जाता है मनु cash account आपलो काया सना रहे credit त्यान अंतर्ण वोड ट्रांजक्षन बग्गुयाद purchase goods from मंदार Rs.12,000 करूं 12,000 उसा मल काया गया है मनचे प्रचेस प्रकाय आपलो काया है ते expenses आ है ल्गं uhush spec आपलो काया सना रहे purchase is an expense इज एग्सपेंसेज, कारण आपन मंदार कड़ून 12,000 रुपयाचा माल खरेदी केलेला है, तामुड पर्चेस है आपला काया है, एक्सपेंसेज आहे, वनुँ पर्चेस आकाउंट आपन डेबिट करनार, आणि आपन मंदार कड़ून माल खरेदी करतो है, मंजे तेजाकर स आ मल जाना रहे कि जो आपला गिवर आए, वनुँ पर्चेस आकाउंट आपन करनार, मंदार इज oportun गिवर, मैं इते कोनते दोन अकाउंट आहे, पर्चेस आकाउंट आणि आणी शेकेंड आपन आपनला काया है, निजर घरेदी करनार, है personal account मरीटे nominal अकांटा कोमता rule applied होतो debit debit all expenses and losses all expenses and losses आनि personal चneck्रेडित रूल कोमता अपला होतो इते credit the giver credit the giver तामोई अपलाएड ओतो डेबीट चा डेबीट, अल एक्सपेंसेज और लोसेज, अनि परसनल चा क्रेडिट रूल कोंता अपलाएड ओतो इते क्रेडिट द गिवर, तामों अकांट टो बी डेबीटेड, आपन माल खरेदी केला मनूं परचेस अकांट हे अपन मंदार कट सा माल गेला करन तो गिवर आए, मनूं मंदार आकांट हे क्रेडिट, ताम अन्तर फिफ्ट ट्रांजक्शन पेड सालरी रूपीज 2,900, अपन सालरी पेड करते हैं, सालरी पेड करते हैं, मंजे सालरी है अपले एक एक्सपेंसे सासना रहे हैं, आणि ते अप आपन पेड करते हैं, मंजे आपली व्योसा इतली ती क्याश जाना रहें, ताम फर्स्ट अस्पेक्ट आपला का आए, सालरी पेड करते हैं, मंजे सालरी इस एक्सपेंसे सालरी इस एक्सपेंसे सालरी इस एक्सपेंसे सालरी आपन डेबिट करनार करना आपन सालरी पेड कर हें सालरी पेड करां तसला मोग अपले आकवाण करची क्याश जानां होन और क्याश गोज आउट है आपले सेकेंट एससेक्ट असनार क्याश गोज आउट तयाम उछ cash account ला पने credit करना ताम लोग इथे कोंते दोन अकाउंट आहे first account is a salary account करण आपन salary paid करतो है आनि second account रिजम cash account करण salary paid करता सला मुझ आपले करची cash दाती ताम लोग salary account कोंता अकाउंट आहे nominal account करण ते expenses आहे आनि cash account है काया है real account मुझ ते कोंता rule applicable हो तो debit all expenses and losses all expenses and losses आनि real आकाउंचा credit what goes out credit what goes out अता salary paid करते है मैंजे salary आपले debit असना रहा है मुझे salary account is a debit आनि salary paid करता सला मुझ आपले करची cash goes out होना रहे मुझे cash account is a credit salary account debit आनि cash account is a credit best आानि never last transaction received interest 4,000 आपले ला interest मुझे वैज में आलेला है 4000 आता आपले ला interest receive जालेला है मुझे आपले ला interest में अता तरो आपले कडे कै एना रहे cash एना रहे आणि interest receive है आपला काया है income आए मानू second is aspect interest receive is an income माई इते first account आपला कोंता आशना रहे cash ये तिया मनूं cash account आणि second interest account interest receive account cash account आपला काया है real account आणि interest receive आपला interest में तोई माझे ते आपले income जाला मनूं ते nominal account इते कोंता रूल applicable होतो real account जेकी cash ये नार आपला है debit आपला है debit आपला है तर इते debit what comes in आणि interest receive आपला nominal account आशना मूझे इते कोंता रूल applicable होतों credit credit all income and gains all income and gains अतक cash comes इन मन्जे interest receive आपला काड़े cash ये नार आ है cash account is a debit cash account is a debit आणि interest receive आपले income आशना मूझे आपला काया आशना रा है credit interest received account is a credit मन्जे अश्या प्रकारे या लेक्चर ला आपन golden rules of debit and credit traditional approach है जे आपन golden rules भगिदल होते त्यावर depend आपन या लेक्चर ला second activity इता solve के लेलिया है कि जा second activity मदे आपले ला fill the following table मन्जे प्रत्ते transaction से इता आपले ला analysis कराईच होता by applying rules of debit and credit traditional approach त्या प्रमाने आपले ला इता table दिला होता त्या table नुसर आपन प्रत्ते transaction से इता काय के लेला है analysis के लेला है debit and credit जे golden rules इता यूच्स करून बंजे अशा प्रकारे या लेक्चर ला आपन activity second इता काय के लेली आहे solve के लेली आहे I hope second activity तुम्हाला कडाईली असेल next lecture ला आपन next activity बगना रहोता thank you for listening